Now children, today I am going to start new chapter in English and that is chapter 9, The Three Wishes. आज इंग्लिश में हम नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, वो है Chapter 9, उसका नाम है The Three Wishes. The Three Wishes मतलब तीन इच्छाएँ। हेयर वी गो पढ़ते हैं। Colour the picture of the fairy. इसमें आप फेरी का जो पिक्चर बना है इसे आपको कलर करना है, ठीक है। अब मैं नीचे पढ़ती हूँ। Bala and his wife Vasu get three wishes from the fairy. What do they wish for? Read and find out. Bala और उसकी वाइफ वासु, उन्हें तीन विशेज़ मिली थी, मतलब तीन उन्हें इच्छाएँ या वरदान जो भी बोल सकते हैं वो उन्हें मिला था, जो एक फेरी ने दिया था, परी ने दिया था। What do they wish for, उन्होंने क्या इच्छा की थी, क्या इच्छाएँ मांगी थी, वरदान मांगे थे, इसे हम रीड करेंगे और फाइंड करेंगे, ठीक है। कैरेक्टर्स, इसमें कौन-कौन से कैरेक्टर हैं, मतलब इसमें क्या-क्या पात्र हैं, इस लेसन में क्या-क्या पात्र हैं, इस कहानी में कौन-कौन पात्र हैं। Narrator 1, narrator 2, Vasu, Bala, fairy, ठीक है। Bala and his wife Vasu are sitting in the living room. Bala उसकी वाइफ वासु लिविंग रूम में बैठे हुए हैं। लिविंग रूम मतलब जहाँ पर हम बैठ के बातचीत करते हैं, वहाँ पे उसे हम लिविंग रूम बोलते हैं या ड्राइंग रूम भी बोल सकते हैं, ठीक है। नैरेटर 1, पहला नैरेटर। नैरेटर पहली बात कौन होता है? नैरेटर वो होता है जो कहानी सुनाता है। नैरेटर कौन होता है? जो कहानी सुनाता है। Narrator 1, this is Bala. Narrator 1 कह रहा है कि यह बाला है, ठीक है। Narrator 2, this is Vasu. Narrator 2 कह रहा है यह वासु है। Narrator 1, Bala is sad. Narrator 1 बोल रहा है कि बाला दुखी है, सैड मतलब दुखी है। Narrator 2, Vasu is sad too. Narrator 2 कह रहा है कि वासु भी दुखी है। Okay. Bala, Vasu I am hungry, what is for dinner. अब देखो बाला क्या बोल रहा है, बाला अपनी वाइफ वासु से बोल रहा है कि वासु मैं हंग्री हूँ, मतलब मुझे बहुत भूख लगी है, आज डिनर में क्या है। व्हाट इज़ फॉर डिनर मतलब आज डिनर में क्या है। Vasu, there is dal and rice. Vasu बोलती है, मतलब बाला की पत्नी वासु कह रही है कि डिनर में क्या है, दाल और राइस है, दाल और चावल है। Bala, we have dal and rice every day. हमें, हम रोज दाल और rice, we have a dal and rice every day मतलब हम रोज दाल और राइस ही खाते हैं, ठीक है। तो वासु क्या कह रही है, Vasu I wish a good fairy would come and give us a good dinner. मैं, वासु कह रही है कि आई विश, मैं इच्छा करती हूँ कि एक अच्छी सी फेरी आए और हमें अच्छा सा डिनर दे दे, ठीक है।
Narrator one, Bala and Vasu hear a noise in the kitchen. तो नैरेटर वन जो कहानी सुना रहा है, पहला कहानी सुनाने वाला बोल रहा है, बाला और वासु को किचन में कुछ आवाज़ सुनाई देती है। Narrator two, they rush to the kitchen. Narrator two बोल रहा है कि वे किचन की ओर रश करते हैं, मतलब किचन की ओर दौड़ जाते हैं। There is a fairy in the kitchen. Kitchen में कौन है? एक फेरी है, एक परी है। Okay, Bala, oh who are you, are you really a fairy? देखो बाला बोल रही है, ओह हु आर यू, अरे तुम कौन हो? Are you really a fairy, क्या तुम सही में परी हो? Fairy, yes I am a fairy, I have come to give you three wishes. अब देखो फेरी बोल रही है कि हाँ मैं परी हूँ, मैं आई हूँ तुम्हें थ्री विशेस देने, मतलब तीन तुम्हारी जो इच्छाएं हैं वो मान सकती हो, मैं तुम्हें तीन वरदान देने आई हूँ। वासु, थ्री विशेस रियली? तो वासु कहती है थ्री विशेस मतलब तीन वरदान तुम मुझे दोगी, रियली, सच्ची में, सही में? Now fairy, yes yes but only three wishes, so be very careful because that is all you will get. तो फेरी बोलती है कि हाँ बट सिर्फ थ्री विशेस ही दूंगी, मतलब तुम्हें सिर्फ तीन ही इच्छाएं जो तुम कहोगी वही तुम्हारी पूरी होंगी। सो बी केयरफुल, इसलिए बहुत सावधान रहना, because that is all you will get, because बस इतना ही तुम्हें मिलेगा। द फेरी वैनिशेस, वैनिश मतलब गायब हो जाना, ऐसा कह के फेरी गायब हो गई, मतलब चली गई। Okay, Vasu, oh let us wish for money. Vasu बोलता है चलो हम मनी मतलब हम इच्छा करते हैं कि हमें पैसे मिलें, ठीक है। Bala, no no let us wish for good health. Bala बोलता है नहीं नहीं हम अच्छे स्वास्थ्य के लिए विश करते हैं, मतलब अच्छे स्वास्थ्य के लिए वरदान मांगते हैं या अच्छे स्वास्थ्य की इच्छा जाहिर करते हैं। Narrator one, they both agree. Narrator one क्या कह रहा है? वे दोनों, they both, sorry not agree, it is argue, they both argue, वे आपस में आर्ग्यू मतलब लड़ने लगते हैं, ठीक है। Vasu, let us go to bed now, we can discuss about the wish in the morning. Vasu कहती है चलो हम सोने चले जाते हैं, हम मॉर्निंग में विश के बारे में डिस्कस करेंगे, मतलब हमें क्या विश मांगनी है, क्या वरदान मांगना है परी से, वो हम उसके बारे में सुबह डिस्कस करेंगे, सुबह उसके बारे में सोचेंगे, बातें करेंगे, ठीक है। दे गो टू बेड, वे सोने चले जाते हैं। Next morning Vasu is in the kitchen. दूसरी मॉर्निंग में वासु किचन में है, उठ करके वासु किचन में गई है। अब देखो Vasu, I am hungry, I wish I can have an idli as big as this plate. Vasu कहती है, मुझे भूख लगी है, मैं विश करती हूँ कि मुझे इस प्लेट के बराबर एक इडली मिल जाए खाने के लिए। मतलब वासु ने पहली विश क्या बोल दी कि I can have an idli as big at this as this plate. मैं विश करती हूँ, मैं इच्छा करती हूँ कि मुझे इस प्लेट के बराबर इडली मिल जाए। Narrator 1, a large idli flies through the window, it lands in the plate. तभी विंडो से एक बड़ी सी इडली आती है और वो जो प्लेट रखी है ना, जिस प्लेट में उसने इशारा किया था कितनी बड़ी इडली चाहिए, उसी प्लेट में लैंड कर जाती है, मतलब उसी प्लेट में सेटल हो जाती है, मतलब उसी प्लेट में रख देती है वो फेरी उस इडली को। Okay, narrator 2, Bala is angry. Narrator 2 बोल रहा है कि बाला जो है इससे गुस्सा हो जाता है, एंग्री हो जाता है, मतलब गुस्सा हो जाता है। Bala, Bala, oh Vasu, you are a fool, now one wish is gone, I wish this idli sticks to your nose. Bala बोल रहा है, ओह Vasu, you are a fool, अरे वासु तुम तो मूर्ख हो। Now one wish is gone, अब हमारी एक विश मतलब हमारी एक वरदान, एक इच्छा तो चली गई। I wish this idli sticks to your nose, मैं विश करता हूँ कि यह इडली तुम्हारे नोज को स्टिक हो जाए, मतलब तुम्हारे नोज में चिपक जाए। Narrator, narrator 1, the idli flies up, it sticks to Vasu's nose. अब जैसे ही बाला ने ऐसा बोला कि इडली उसके नोज में स्टिक हो जाए, मैं विश करता हूँ, वैसे ही इडली उड़ती है और वासु के नोज में स्टिक हो जाती है, मतलब वासु के नोज में चिपक जाती है। Vasu, argh, now look what you have done. अब वासु के मुँह से क्या निकालता है? आर्क, हाँ, मतलब बोलती है वो उसमें आश्चर्य में, देखो तुमने क्या किया। क्या बोल रही है? आ, तुमने क्या किया, अब देखो तुमने क्या किया। Narrator, narrator 2, Vasu pulls but the idli is stuck. Vasu खींचती है, नैरेटर 2 बता रहा है कि वासु खींचती है पर इडली तो उसके नोक में स्टक हो गई है, मतलब उसके नोक से, नोज से, वासु की नोज से चिपक जा गई है। Narrator 1, Vasu starts crying. Narrator 1 कह रहा है कि वासु जब इडली उसके नोज में चिपक जाती है तो वासु रोना शुरू कर देती है। Bala, I am sorry, what are we going to do, मुझे माफ़ कर दो, हम ये क्या करने जा रहे हैं। वासु, अब देखिए वासु क्या बोलती है, Vasu, oh I wish the idli goes away. तभी वासु कहती है, अरे मैं विश करती हूँ कि यह इडली चली जाए, यह इडली चली जाए। Narrator two, the idli flies out of the window again. Narrator two कह रहा है, जैसी वासु बोलती है, वासु बोलती है कि मैं चाहती हूँ कि इडली चली जाए, वैसे ही वो इडली विंडो से बाहर उड़ जाती है। Bala, oh no, that is the end of our wishes. Bala फिर निराश होकर बोलता है, अरे नहीं, यह हमारी विशेष का एंड है, मतलब ये हमारे वरदान का एंड है। कैसे एंड है? क्योंकि फेरी ने कहा था कि तुम्हें सिर्फ तीन ही वरदान मिलेंगे, विशेष तुम्हारी तीन ही इच्छाएं जो होंगी वो पूरी हो पाएंगी। तो अब इन्होंने तो तीनों इच्छाएं मांग ली। Narrator one, they both sit down to cry. Narrator one क्या कह रहा है? वे दोनों फिर बैठ करके रोने लगते हैं। क्यों रोते हैं? क्योंकि उन्होंने उनके तीनों विशेष खत्म हो गई, उनकी तीनों इच्छाएं पूरी हो गई और उन्हें कुछ मिला भी नहीं, इसलिए वे दोनों बैठ के फिर लास्ट में रोने लगते हैं। Now children, this was your lesson. Now this much in today's class. Okay children, in next class we will discuss about the hard words and exercises. Thank you children.